अगर आपको भिंडी खाना बहुत पसंद है तो भिंडी की इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। आज मैं बनाऊंगी दही मसाला भिंडी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है, बिल्कुल सिंपल और इजी रेसिपी है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। तो दही मसाला भिंडी की इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लगभग 400 ग्राम भिंडी को अच्छे से धो के कपड़े से पोंछ करके यहाँ पर दो टुकड़ों में कट कर लिया है। बीच से इस तरीके से हमें सारी भिंडियों में कट्स लगा लेने हैं, ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैंने ली कढ़ाई, उसमें ऐड किए तीन टेबलस्पून ऑयल के। ऑयल के गर्म होते ही मैंने यहाँ पे सारी भिंडी को ऐड कर दिया है। अब हम भिंडी को लगभग पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे स्टर फ्राई कर लेंगे। पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भिंडी को कुक कर लेने के बाद भिंडी यहाँ पे sixty to seventy percent cook हो चुकी है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हम इसे निकाल लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पर चार बड़े चम्मच दही के लिए हैं और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर का, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर का, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का लिया है और एक छोटा चम्मच गरम मसाला का। मिला करके एक अच्छा पेस्ट हम यहाँ पर तैयार कर लेंगे इसका। ये देखिए, अब यहाँ पर सेम कढ़ाई में जिसमें हमने भिंडी को फ्राई किया था, थोड़ा सा और ऑयल ऐड कर दिया है मैंने। ऑयल के गर्म होते ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा का, और जीरा के साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लगभग तीन हरी मिर्च मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ। तो अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप हरी मिर्च को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। ये बीच में से मैंने इनके कट लगा लिया है और ये मैं ऑयल में ऐड कर रही हूँ। चला लेंगे अब हम इन्हें थोड़ा सा। इन्हें हल्का सा भून लेने के बाद अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है, वो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। प्याज को ऐड कर देने के बाद अब हम इसे यहाँ पर चला लेंगे लगभग एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। और जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाए, इस स्टेज में हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और जिंजर गार्लिक के पेस्ट को भी हम प्याज के साथ मीडियम टू लो फ्लेम में भून लेंगे। और जैसे ही प्याज अदरक लहसुन के तड़के का कलर चेंज हो जाए, ये गोल्डन हो जाए, इस स्टेज में हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर का और आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का। मिला लेंगे अब हम इन्हें अच्छे से। मसालों को चलाते वक्त गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो रखिए ताकि मसाले जो हैं वो जले नहीं। अब इस स्टेज में हम यहाँ पर ऐड करेंगे दही और मसालों का जो हमने पेस्ट तैयार कर लिया था वो सारा हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। और दही को हमें लगातार चलाते रहना है बिल्कुल लो फ्लेम में ताकि दही जो है वो फटे नहीं।
दही और मसालों को अब हम ढक के कुक करेंगे लगभग तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि दही और मसालों ने ऑयल रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो इस स्टेज में अब हम इसमें ऐड करेंगे भिंडी को, जिसे हमने ऑलरेडी स्टर फ्राई करके रख लिया था, वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो ये मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ भिंडी। भिंडी को इसमें ऐड कर देने के बाद अच्छे से इसे मसालों में कर लेंगे कोट। तो ये अब हम इसे अच्छे से मसालों में कोट कर देते हैं भिंडी को। भिंडी और मसालों को अच्छे से मिला लेने के बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ स्वादानुसार नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर ऐड करें। नमक को मिला लेने के बाद अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लगभग एक कप पानी मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ, क्योंकि ये मैं ग्रेवी वाली भिंडी बना रही हूँ। तो कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से यहाँ पर तय कर सकते हैं, आपको कितनी गाढ़ी चाहिए इसकी ग्रेवी, उस हिसाब से आप यहाँ पर पानी ऐड कर सकते हैं। पानी को ऐड कर देने के बाद अब हम इस ग्रेवी को ढक कर के कुक करेंगे लगभग आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे। आठ से दस मिनट तक हमने ग्रेवी को ढक कर के कुक कर लिया था लो फ्लेम पे और ये बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। तो अगर आपको ये थोड़ी और थिक चाहिए तो आप इसे और कुक कर सकते हैं। सर्व कीजिए दही मसाला भिंडी की इस रेसिपी को आप राइस के साथ, चपाती के साथ या पराठों के साथ, ये सबके साथ ही बहुत लजीज लगती है। तो एक बार मेरे बताए हुए इस तरीके से आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। वीडियो और रेसिपी अगर पसंद आए हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा।